क्या आपको पता है एरोप्लेन के जो टायर होते हैं वो कंप्लीट रबड़ से नहीं बल्कि वो कंडक्टिंग बनाए जाते हैं? चलिए मैं आपको बताता हूं ऐसा क्यों। आपने देखा होगा जब एक एरोप्लेन रनवे पे दौड़ लगाता है तो हवा उस एरोप्लेन को बहुत तेजी से क्रॉस करके जाती है, जिससे उस एरोप्लेन और उसके टायर पे static charge आ जाता है और इस static charge से एरोप्लेन पर फायर या फिर स्पार्क होने का चांस बढ़ जाता है। और अगर हम इन टायर को कंडक्टिंग बनाते हैं तो जितना भी static charge बनेगा वो सारा static charge अर्थिंग के थ्रू अर्थ में चला जाएगा और हमारा एरोप्लेन स्पार्क या फिर फायर से बच सकता है।